S I P systematic investment plan यह बहुत ही पसंदीदा तरीका है mutual fund में इन्वेस्ट करने का और यह मदद करता है आपको, आपके फ्यूचर को फाइनेंशियली सिक्योर करने का। जैसे यदि आपको अगले 10-15 वर्षों में होम लोन लेना है, उसके लिए डाउन पेमेंट की जरूरत होगी आपको, आपके बच्चों के एजुकेशन के लिए, आपके बच्चे की मैरिज के लिए, या आप खुद रिटायरमेंट प्लानिंग रिटायरमेंट प्लानिंग करना चाहते हैं तो SIP की मदद से इसको आप बखूबी निभा सकते हैं। लेकिन कंडीशंस एक ही है कि ये SIP लंबे समय के लिए होना चाहिए। लेकिन अब सवाल यह उठता है कि यदि हमें रिटायरमेंट प्लानिंग या बच्चों के एजुकेशन या उसके मैरिज के लिए या हाउस लोन के लिए हमें कोई फंड को शॉर्टलिस्ट करना है तो हम किस फंड में अपना ये SIP स्टार्ट करें जिससे कि हमारा फ्यूचर फाइनेंशियली सिक्योर हो जाए। आज हम चर्चा करेंगे उन टॉप Mutual Funds की जो सुटेबल हैं सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान यानी SIP के लिए for two time horizons, that is 10 साल और 15 साल। हो सकता है कि इन दोनों टाइम होरिजन के लिए एक ही फंड 10 साल के लिए भी सुटेबल हो, 15 साल के लिए भी सुटेबल हो, या हो सकता है कि 10 साल के लिए चार फंड कोई और हो और 15 वर्षों के लिए, के लिए चार फंड्स कोई और हैं। और आज हम इसके साथ ये भी चर्चा करेंगे कि आखिर जो इन चार फंड्स को फॉर 10 इयर्स और 15 इयर्स टाइम होरिजन में हमने शॉर्टलिस्ट किया है, इसकी मेथोडोलॉजी क्या थी। फंड्स को शॉर्टलिस्ट करने में सबसे पहले हम उन फंड्स को ही कंसिडर किए हैं जो कम से कम तीन साल या उससे अधिक पुराने हैं, और इसके बाद हमने उन फंड्स को कंसिडर किया जिनका थ्री इयर्स और फाइव इयर्स का एक्स I R R यानी S I P return more than thirty percent है और टेन इयर्स और फिफ्टीन इयर्स का एक्स I R R यानी S I P return more than twenty percent है। इसका मतलब हमने केवल इसमें उन्हीं फंड्स को शॉर्टलिस्ट किया है जिनका थ्री इयर्स फाइव इयर्स का मोर देन थर्टी परसेंट है। इसके साथ साथ टेन इयर्स और फिफ्टीन इयर्स का मोर देन ट्वेंटी परसेंट फंड्स हैं, more than twenty percent X I R R है, उन्हीं फंड्स को शॉर्टलिस्ट किया है। और यदि आज के दिन में यदि देखें तो थ्री इयर्स के टाइम स्लॉट्स में आज के दिन में कुल 389 इक्विटी फंड्स हैं, जिसमें से 44 फंड्स ही ऐसे हैं जिनका X I R R more than thirty percent है। फाइव इयर्स के टाइम स्लॉट्स में कुल 387 फंड्स हैं, जिनका 41 फंड्स ही ऐसे हैं जिनका X I R R more than thirty percent है। टेन इयर्स के टाइम स्लॉट्स में कुल 273 फंड्स हैं, उनमें से केवल 29 फंड ही ऐसे हैं जिनका X I R R more than twenty percent है। और 15 इयर्स के टाइम स्लॉट्स में केवल 206 फंड्स आज के दिन में हैं, उनमें से केवल 8 फंड ऐसे हैं जिनका X I R R more than twenty percent है। अब यदि परसेंटेज वाइज यदि बातें करें तो हम देखते हैं कि थ्री इयर्स में कुल 11.31% फंड्स हैं जिनका X I R R more than thirty percent है। फोर इयर्स के टाइम स्लॉट्स में इट इज 10.59% जिनका X I R more than thirty percent है।
टेन ईयर्स में it is 10.62 percent funds ही केवल है जिनका X I R R more than 20 percent है और 15 ईयर्स के टाइम स्लॉट्स में it is only 3.88 percent जिनका X I R R more than 20 percent. उसमें जो फंड है, इन्वेस्को इंडिया का पीएसयू फंड, निप्पॉन इंडिया का पावर फंड, आईसीआईसीआई का इंफ्रा फंड, क्वांट का इंफ्रा फंड, फ्रैंकलिन का भी इंफ्रा फंड, डीएसपी का टाइगर फंड, इन्वेस्को का भी इंफ्रा फंड, टाटा का भी इंफ्रा फंड, एसबीआई का इंफ्रा फंड, क्वांट का smallcap, मोतीलाल का midcap, क्वांट का mid cap, bank of India का भी इंफ्रास्ट्रक्चर फंड, क्वांट का large and mid cap, HDFC का midcap, निप्पॉन इंडिया का smallcap, क्वांट का flexicap और एसबीआई का कंट्रा फंड। फ्रेंड्स, ये जो हमने वन टू एटीन फंड्स दिए हैं, इसका कोई सीनियरिटी या कोई अच्छा या बुरा फंड नहीं है, ये रैंडमली हमने ऊपर नीचे नाम किया हुआ है, तो ये ना समझें कि सबसे अच्छा फंड इन्वेस्को का है और सबसे खराब फंड एसबीआई कंट्रा का है। ये जस्ट हमने रैंडमली शॉर्टलिस्ट किया है और उसको हमने इस पीपीटी पे डाला हुआ। अब इन 18 फंडों में से थ्री इयर्स, फाइव इयर्स और टेन इयर्स तीनों टाइम होराइजन में टॉप टेन फंड्स को, यानी टॉप टेन फंड्स को शॉर्टलिस्ट किया हमने रिटर्न के बेसिस पे टेन इयर्स के, के टाइम होराइजन में। फिर हमने फाइव इयर्स के टाइम होराइजन में टॉप टेन फंड्स को शॉर्ट शॉर्टलिस्ट किया on the basis of their return for five years, और इसी हिसाब से थ्री इयर्स के टाइम होराइजन में रिटर्न के बेसिस पे हमने टॉप टेन फंड्स को शॉर्टलिस्ट किया। और इन तीनों ही टाइम होराइजन में 10-10 फंड को शॉर्टलिस्ट करने के बाद फाइनली हमने उन फंड्स को शॉर्टलिस्ट किया जो इन तीनों ही टाइम होराइजन में, यानी थ्री इयर्स, फाइव इयर्स और टेन इयर्स के टाइम होराइजन में ये कॉमन थे, और उसमें से ये चार फंड निकल के आए जो इन तीनों ही टाइम होराइजन में कॉमन थे। उसमें सबसे पहला है निप्पॉन का इंफ्रा फंड, आईसीआईसीआई का इंफ्रा फंड, क्वांट का इंफ्रा फंड और फ्रैंकलिन का इंफ्रा फंड। और यदि इसके हम three years, five years, ten years के टाइम स्लॉट्स में यदि इसका रिटर्न देखें, एक्सआईआरआर देखें, तो हम देखते हैं कि टेन इयर्स के टाइम स्लॉट में सबसे अधिक रिटर्न 26.64% है क्वांट के इंफ्रास्ट्रक्चर फंड का। फाइव इयर्स के टाइम स्लॉट्स में सबसे अधिक है क्वांट के इंफ्रास्ट्रक्चर 42.81% का, और थ्री इयर्स के टाइम स्लॉट्स में सबसे अधिक है निप्पॉन के इंफ्रास्ट्रक्चर जो कि 43.29% है। अब फ्रेंड्स, यदि हम जैसे चर्चा कर रहे हैं कि ये शॉर्टलिस्ट किया है टेन इयर्स के टाइम हॉरिजन में, लेकिन ये टेन इयर्स का टाइम हॉरिजन में है, ये कोई हो सकता है कि हमने टेन इयर्स के टाइम हॉरिजन के हिसाब से हमने एसआईपी स्टार्ट किया हो, लेकिन हो सकता है मुझे पाँच साल, सात साल, आठ साल के बाद ही पैसे की जरूरत पड़ गई हो, तो उस टाइम हमें पैसे का रिडीम करना होगा। सो हम आइसोलेशन में ये नहीं कर सकते हैं कि चूंकि ये डिस्कशन टेन इयर्स टाइम होराइजन के बेसिस के लिए है तो सबसे अच्छा फंड क्वांट का इंफ्रास्ट्रक्चर फंड है, ये हम नहीं कर सकते, क्योंकि हो सकता है कि आपको जरूरत पांच साल के बीच में पड़ गया हो, तो उस हिसाब से भी हालांकि क्वांट का इंफ्रास्ट्रक्चर फंड ही आ रहा है, या हो सकता है किसी को तीन साल के बाद ही पैसे की जरूरत पड़ गई हो, तो उस हिसाब से निप्पॉन का इंफ्रास्ट्रक्चर फंड जो है सबसे बेहतर दिख रहा है। सो इन फंड्स को, इन चार फंड्स को अपने हिसाब से आप रैंकिंग कर सकते हैं कि फर्स्ट कौन है, सेकंड कौन है, थर्ड कौन है, फोर्थ कौन है, बिकॉज सबकी जरूरतें, हर इन्वेस्टर्स की जरूरतें अलग अलग हैं। थ्री इयर्स का हो सकता है, फाइव इयर्स का हो सकता है, टेन इयर्स का हो सकता है, लेकिन हमने ये कोशिश जरूर की है कि आप आइदर तीन साल के बाद फंड रिडीम करें या पांच साल के बाद करें या दस साल के बाद करें, जो कि मुझे पता नहीं कब रिडीम, रिडीम करना होगा हमें, उसके लिए सबसे ये टॉप बेस्ट फोर फंड्स हैं। और यदि हम इन चारों ही फंड में ये मान के चलें कि पांच हजार रुपए हमने दस साल के लिए, दस साल पहले हमने एसआईपी की थी, तो आज के दिन में इन फंड्स का कॉर्पस क्या होता, तो देखते हैं फ्रेंड्स कि निप्पॉन के इंफ्रास्ट्रक्चर फंड में ये अट्ठारह लाख उनतीस हजार दो सौ तैंतीस रुपए होते, आईसीआईसीआई का उन्नीस लाख सत्रह हजार नौ सौ चार रुपए होते, क्वांट इंफ्रास्ट्रक्चर का चौबीस लाख उन्नीस हजार सात सौ तेईस रुपए होते और फ्लैंक, अ, फ्रैंकलिन का इंफ्रास्ट्रक्चर फंड इसका अट्ठारह लाख छत्तीस हजार सात सौ चौहत्तर रुपए होते। अब यहां हम देख सकते हैं कि 10 साल पहले आपने एसआईपी स्टार्ट की होती तो आज के दिन में कुल 6 लाख रुपए इन्वेस्ट किए होते, इन डिफरेंट फंड्स में किए होते तो आज के दिन में इसकी कॉर्पस की स्थिति क्या होती। अब बारी 15 इयर्स के टाइम स्लॉट्स में फंड को शॉर्टलिस्ट करने की। जैसा कि पहले हमने चर्चा किया है कि 10 इयर्स या 15 इयर्स के टाइम स्लॉट्स में फंड को शॉर्टलिस्ट करने के लिए मिनिमम क्राइटेरिया हमने रखा हुआ है, तो 15 इयर्स के टाइम स्लॉट्स में भी हमने उन फंड को शॉर्टलिस्ट किया जिनका 3 इयर्स, 5 इयर्स और 10 इयर्स का जो मिनिमम एक्सआईआर था, 3 इयर्स और 5 इयर्स का minimum XIR more than 30% होना चाहिए और 10 इयर्स और 15 इयर्स के टाइम स्लॉट्स के लिए मोर देन 20% होना चाहिए। और यदि हमने इन चारों ही टाइम स्लॉट्स में वो फंड देखे जो ये दोनों ही क्राइटेरिया को पूरी करते हों तो उसमें से केवल दो फंड आए। हालांकि हमने 15 इयर्स के टाइम होराइजन में कुल 4 फंड शॉर्टलिस्ट किए हैं, जबकि कॉमन फंड दो ही आ रहे हैं। इसका भी एक कारण जो कारण है जिसकी चर्चा हम आगे करेंगे। और उन 4 फंड्स में से वो फंड हैं क्वांट के smallcap fund, HDFC के midcap फंड, क्वांट का ELSS और फ्रैंकलिन का smallcap fund. इसमें से क्वांट और एचडीएफसी फंड वो कॉमन फंड है और बाद में ऐड किया है हमने क्वांट के ELSS को और फ्रैंकलिन के smallcap फंड को। इसके भी कुछ कारण है जस्ट, हालांकि वो जो हमने क्राइटेरिया सेट किया है उसमें ये फिट नहीं बैठते, लेकिन it is just behind that parameter जो मिनिमम पैरामीटर फिक्स किया है, इसलिए हमने इन दोनों फंड्स को इसमें इंक्लूड किया हुआ है। और यदि इसका 3 इयर्स, 5 इयर्स, 10 इयर्स और 15 इयर्स के टाइम स्लॉट में यदि हम एक्स आई आर आर यानी एस आई पी रिटर्न देखें तो सबसे पहले देखते हैं 15 इयर्स के टाइम स्लॉट में सबसे अधिक जो इनका एक्स आई आर आर है it is 20.73% क्वांट के ELSS tax saver fund का। 10 इयर्स के टाइम स्लॉट्स में सबसे अधिक है 26.22% क्वांट के smallcap फंड का। 5 इयर्स के टाइम स्लॉट्स में भी सबसे अधिक है 45.71%, ये, ये भी क्वांट के smallcap फंड का है। और 3 इयर्स के टाइम स्लॉट्स में सबसे अधिक है यहाँ भी क्वांट के smallcap फंड का है जो 35.91% इनका एक्स आई आर आर है। अब जैसे मैंने कहा था आपको कि हमने दो फंड, ये क्वांट का ELSS और फ्रैंकलिन इंडिया का smallcap फंड को हमने ऐड किया है, जब, जबकि ये मिनिमम क्राइटेरिया पूरा नहीं करते। इसका एक ही कारण था, यदि क्वांट के ELSS tax saver fund ELSS की बातें करें, हम देखते हैं कि ये 5 इयर्स में मोर देन 30%, अ, 10 इयर्स में मोर देन 20% और 15 इयर्स में मोर देन 20% ये मिनिमम क्राइटेरिया पूरी कर रहे हैं। लेकिन 3 इयर्स का जो मोर देन 30% था, ये क्राइटेरिया ये पूरी नहीं कर रहे हैं, यहाँ 28.93% ही है। हालांकि बाकी 3 टाइम स्लॉट्स में इनके अच्छे रिटर्न है, इसलिए हमने इसको इंक्लूड किया हुआ है। और same in the Franklin India smallcap fund, जहां के 10 इयर्स के टाइम स्लॉट्स में जो मिनिमम क्राइटेरिया है इट इज 20%, लेकिन इनका 19.60% ही था। इस कारण से अदरवाइज तीनों ही टाइम स्लॉट्स में 3 इयर्स, 5 इयर्स और 15 इयर्स टाइम स्लॉट्स में इन्होंने क्राइटेरिया को ठीक ठाक फुलफिल किया है, इसलिए हमने इनको इसमें शॉर्टलिस्ट किया हुआ है। ऑल दो जो हमने क्राइटेरिया पहले सेट किया हुआ था, पैरामीटर्स पहले सेट किए हुए थे, उसके हिसाब से ये दोनों फंड ही आते हैं। अब देखना यह है, फिर वही बातें कि हो सकता है इसमें यह देखें कि 15 इयर्स के टाइम स्लॉट्स में ये एक्स आई आर आर जो है इट इज ऑलमोस्ट इक्वल, सबसे अधिक 20.73% और सबसे कम 20.33%, मतलब हाईएस्ट और लोएस्ट का जो एक्स आई आर आर है उसमें केवल 0.4% का डिफरेंस है। सो यदि आपने सोचा है कि 15 इयर्स के लिए ही करना है तो इन चारों फंड में से किसी फंड में करें। कॉर्पस में हालांकि थोड़ा बहुत फर्क पड़ता है 15 सालों में, ये इसकी चर्चा कर रहे हैं आगे। अदरवाइज यदि हम कहें कि 3 इयर्स, 5 इयर्स, 10 इयर्स, जैसा मैंने पहले चर्चा की हुई है कि हमको जब हमने एस आई पी स्टार्ट करते हैं तो हम सोचते हैं कि 15 साल करेंगे, 20 साल के लिए करेंगे, लेकिन हो सकता है ये 10 साल, 12 साल, 5 साल में ही एस आई पी को बंद करना पड़े और पैसे रिडीम करना पड़े, तो उस बेसिस को, उस उस नीड को देखते हुए हमने इन चार फंड्स को को शॉर्टलिस्ट किया है। फॉर एग्जांपल आपने H D F C mid cap किया, हो सकता है कि आपको 10 साल में निकालना पड़ जाए तो 20.53 परसेंट होंगे। इसका मतलब कि हमने 10 इयर्स 15 इयर्स के टाइम स्लॉट्स में उन फंड्स को शॉर्टलिस्ट किया है जो 10 साल 15 साल के लिए बेहतर फंड तो हैं ही हैं। ये three years five years ten years का जो minimum criteria three years five years का मोर देन 30 परसेंट और 10 इयर्स 15 इयर्स का मोर देन 20 परसेंट का क्राइटेरिया, ये सारे फंड्स पूरे करते हैं except these two funds, quant का ELSS और फ्रैंकलिन का smallcap. अब ये जो 15 इयर्स के चार फंड्स हैं, इसका यदि आज से 15 साल पहले पांच हजार रुपए पर मंथ का यदि एसआईपी की होती तो आज के दिन में क्वांट के smallcap फंड में अड़तालीस लाख बाईस हजार के आसपास कॉर्पस होते, H D F C mid cap का उनचास हजार, उनचास लाख अड़तीस हजार के आसपास होते, क्वांट का ELSS पचास लाख बाईस हजार के आसपास होता और फ्रैंकलिन इंडिया का small cap it is forty eight point four five lakhs के आसपास होता। फ्रेंड्स, अब जो मैं बार बार कहता हूं, ये चार फंड्स 15 इयर्स के लिए और इसके पहले जो चर्चा किए हैं हमने चार फंड्स 10 इयर्स के लिए, आठों ही फंड काफी अच्छे फंड हैं। खासकर जो 10 इयर्स के स्लॉट्स में है, जो चार फंड दिए हुए हैं उसमें three year, five year, ten year slots के लिए काफी बेहतर हैं और 15 इयर्स के लिए ये चारों फंड काफी बेहतर है। हालांकि इसकी रैंकिंग ये आपके परसेप्शन के हिसाब से ऊपर नीचे हो सकती है, लेकिन ये चार फंड्स 15 साल के लिए और चार फंड्स टेन साल, दस सालों के लिए बेहतर फंड है एसआईपी के लिए। हालांकि जैसे मैं कहता हूं कि अंतिम निर्णय हमेशा आपका, यहां भी निर्णय आप खुद लें। Thank you.